Hello everyone, it's me Umair. Welcome to the seventh video on USAT preparation. हम बात कर रहे थे क्वांटिटेटिव रीजनिंग की और वर्बल रीजनिंग की। आज हम बात करेंगे essay राइटिंग पर। तो सबसे पहले do subscribe my channel and press bell icon for more updates. Essay writing में HEC ने USAT के टेस्ट में एक पैटर्न दिया है जिसके मुताबिक वो दो एसे देंगे। एक होगा Argumentative बेस्ड और दूसरा होगा नैरेटिव बेस्ड। ठीक है, आर्गुमेंट बेस्ड एसे में आपके पास चॉइस होगी, दूसरे एसे में भी आपके पास चॉइस होगी। टोटल आर्गुमेंट के केस में तीन एसे आएंगे जिनमें से आपने एक करना होगा। नैरेटिव के केस में भी सेम है कि आपके पास तीन एसे आएंगे, आप में उनमें से एक एसे करना होगा। You have the option, you can write in either Urdu और इंग्लिश, जिसमें आपकी अच्छी राइटिंग पावर है आप उसके लिए जाएं। अगर आप इंग्लिश में वोकेबलरी में गलतियां करते हैं, सेंटेंस मेकिंग में गलतियां करते हैं, तो आपके लिए बेहतर है कि आप उर्दू में ही जाकर लिखें ऐसे। इसका उर्दू में और इंग्लिश में आपके नंबर्स पे कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आपने उर्दू में लिखा है तो आपको कम नंबर मिलेंगे, इंग्लिश में लिखा है तो ज़्यादा मार्क्स आएंगे। तो दो किस्म के एसे हमने देखे हैं, एक है Argumentative और दूसरा है नैरेटिव बेस्ड। ठीक है, Argumentative क्या होता है? Argumentative Essay में आपने आर्ग्यूमेंट से प्रूव करना होते हैं कुछ पॉइंट्स। ठीक है, एक एसे है आपके पास, फ़र्ज़ करें आया है कोविड के हवाले से, एसे आया है कि कोविड की वैक्सीन लगवानी क्यों ज़रूरी है। ठीक है, अब आपने यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन है। एक तो आप ये लिख सक लिखें कि ज़रूरी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको लगवानी चाहिए, आप जाके लगवाएं। और दूसरा एक पॉइंट आपके पास ज़हन में होना चाहिए कि नहीं ज़रूरी, ना लगवाएं। ठीक है, और तीसरा एक पॉइंट ये बनता है कि लगवाएं ना लगवाएं एक ही बात है, या दोनों लगवाएं तो अच्छी बात है। ठीक है, तो तीन टॉपिक्स को प्रूव करने के लिए आप एक एसे लिखते हैं। ठीक है, Argumentative Essay लिखते हैं, आर्ग्यूमेंट्स देते हैं। तो an argument essay is a type of essay that presents arguments about both side of an issue. दोनों साइड्स इशू के आ, किसी इशू के दोनों साइड्स हमें बताता है। यानी आपको लगवानी चाहिए वैक्सीन तो क्यों लगवानी चाहिए, क्या आर्ग्यूमेंट्स हैं, क्या क्या आर्ग्यूमेंट्स आप दे सकते हैं, क्या क्या बहस आप उस पर कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरह आपको नहीं लगवानी चाहिए तो उसके पीछे क्या वजह है, क्यों नहीं लगवानी चाहिए, क्या हो रहा है, किस वजह से आप नहीं लगवाना चाहते, तो वो चीज़ है। आप एसे में पैटर्न में आप क्या लिखेंगे, तो जनरल फॉर्मेट या general structure of argumentative essay यही होता है कि सबसे पहले आप इंट्रोडक इंट्रोडक्शन पैराग्राफ लिखेंगे। आपने हेडिंग्स नहीं देनी एसे में। आप प्लीज़ अगर आप पैराग्राफ की फॉर्म में जाते हैं, पाँच से छः पैराग्राफ लिखते हैं, then it is best option कि आप पैराग्राफ में लिखें। अगर आप हेडिंग्स देते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली आप कुछ चीज़ें मिस कर कर रहे होते हैं। तो जो चेकर होता है उसके दिन में जहन में यही होना चाहिए कि आपने सारी चीज़ें लिखी हैं। और जब आप हेडिंग्स की तरफ जाते हैं ना तो आप बहुत सारी चीज़ें बीच में मिस कर रहे होते हैं, आप स्पेसिफिक पॉइंट्स की तरफ जा रहे होते हैं।
आप हेडिंग्स की फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो ज़हन में हेडिंग्स भी उठा लें और उसी हेडिंग्स के सिर्फ पैराग्राफ्स लिखते जाएं। इंट्रोडक्शन पैराग्राफ में हम क्या लिखते होते हैं, आ, जैसे एग्जांपल यहाँ पे थी हमारी कि कोविड वैक्सीन लगवानी क्यों ज़रूरी है। तो कोविड वैक्सीन के हवाले से सबसे पहले तो आप कोविड का इंट्रोडक्शन देंगे, कोविड वैक्सीन का इंट्रोडक्शन देंगे कि किस तरह आई, किसने और इशू की, किसने दरियाफ़्त की, ये चीज़ें आपने लिख ली। दूसरी चीज़ ये है, आप बॉडी में लिखेंगे, आर्ग्यूमेंट्स लिखेंगे, ठीक है, थ्री बॉडी पैराग्राफ लिखेंगे जिसमें थ्री मेजर आर्ग्यूमेंट्स देंगे। आपके ज़हन में है कि लगवानी चाहिए तो आप थ्री मेजर आर्ग्यूमेंट्स, तीन मेजर पैराग्राफ बनाकर आपने उसमें बहस करनी है कि इसलिए ज़रूरी है, इसलिए लगानी है, ठीक है। और चौथे पैराग्राफ में आपने काउंटर आर्ग्यूमेंट करना है, दोबारा उसी के पास जाकर जो ऊपर तीन पैराग्राफ लिखे होंगे उसी के हिसाब से आपने एक और आर्ग्यूमेंट देना है कि ये तो वजह थी कि लगवानी चाहिए, एक और वजह भी है जी, वो लगवानी चाहिए। इस तरह आपका आर्ग्यूमेंट पक्का हो जाता है। एट द एंड आपने अपना जितना कुछ लिखा होगा उसके हवाले से अपने दिमाग में कंक्लूजन बिठा लेना है कि ये कंक्लूजन है लगवानी लगवाने का, ठीक है। इसी तरह पूरे पैराग्राफ में सबसे पहले जब आप इंट्रोडक्शन लिखते हैं तो आप लिख, लिखेंगे इस केस में, वैक्सीन के केस में लिखेंगे कि इस तरह आई वैक्सीन, कोविड इस तरह आया था, इस तरह इसकी वैक्सीन आई, इस कंट्री ने दी, इस कंट्री ने बाय की। फिर आप आर्ग्यूमेंट में लिखेंगे, मैं मेरा पर्सनल व्यू है कि लगवानी चाहिए, तो मैं ये लिखूँगा इस कंट्री में सबसे पहले आई तो उसमें कोविड की रेशो देखें कितनी जल्दी कम हो गई, ठीक है। फिर बाद में अगर सोशल जो है हमारी ड्यूटीज़ जो हैं, जो हमारे सोशल फोर्स हो रही थी, सोशल लाइफ फोर्स हो रही थी, वो भी कम होना शुरू हो गई वैक्सीन के आने की वजह से, ठीक है। जिस तरह हमारे वो लॉकडाउन इम्प्लीमेंट हो रहे थे वो भी नहीं होने लग पड़े क्योंकि पता चल गया कि वैक्सीन आ गई, अब हालात आहिस्ता आहिस्ता सुधर जाएंगे। तीसरी बात यह है, तीसरे पैराग्राफ में भी मैं ये लिखूँगा कि हमारे जो हॉस्पिटल्स हैं उस पर प्रेशर कम हुआ, ये हुआ, वो हुआ, सिर्फ वैक्सीन की वजह से हमने देखा कि इतने लोग जिन्होंने वैक्सीन लगवाई उनमें कोविड की रेशो बहुत कम पाई गई, ठीक है। इसी तरह कंक्लूजन में लिखूँगा कि जैसे कि मैंने ऊपर बहस की, जैसे कि मैंने ऊपर बताया कि इस तरह से हुआ, इस तरह से हुआ, उस हिसाब से मैं कंक्लूजन लिखूँगा कि अपनी सेहत के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपनी ज़िंदगी के लिए और अपने प्यारों की ज़िंदगी के लिए अगर हम आ, कुछ कर सकते हैं कोविड के हालात में तो वो यही है कि हम वैक्सीन लगवा सकते हैं, ठीक है। तो वैक्सीन इसलिए लगवानी ज़रूरी है। तो Argumentative Essay में आपने आर्ग्यूमेंट्स दिए, आपने बहस की कि इसलिए ज़रूरी है। अच्छा जी, अब देखेंगे जी Narrative Essay क्या होते हैं। Narrative Essay ऐसे में आपने ख़ुद ऐसे में मौजूद होकर, ख़ुद ऐसे में मौजूद होकर नरेट करना होता है। जैसे कि अब हमारे पास एक क्वेश्चन आया है जी, कोविड लॉकडाउन से ज़िंदगी पर क्या इफ़ेक्ट पड़ा, तो यहाँ पर आपने अपने ज़िंदगी पर जो इफ़ेक्ट पड़ा है वो बताना है, ठीक है। जैसे मैं यूनिवर्सिटी स्टूडेंट था, मेरी क्लासेस ऑनलाइन हो गई, मुझसे पढ़ा नहीं गया, कई मतलब इंटरनेट नहीं आते थे, ये नहीं होता था, वो नहीं होता था। फिर मैंने लिखना मेरी सोशल लाइफ बड़ी इम्पैक्ट हुई, मैं बाहर जाने वाला बंदा था, मैं बाहर नहीं जा सकता था, बाहर नहीं निकल सकता था। इसके अलावा मैं फूडी था, मैं खाना खाने <laughs> जाना चाहता था, इसलिए मैं वो नहीं जा सकता था। इस तरह की चीज़ें आप वहाँ पे लिखेंगे कि नैरेटिव लाइफ से आपकी लाइफ किस तरह इम्पैक्ट हुई और आप उसी चीज़ से इम्पोज करेंगे कि ये सेम चीज़ें दूसरों के साथ भी हुई हैं, ठीक है, और इसका एक बैड इफ़ेक्ट पड़ा है। तो it describe a text that is used to tell a story and that allows you to share your personal experience is in a more inspirational way than usual. ठीक है, यानी आपने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से इस चीज़ को बताना होता है। Structure of the narrative essay ये है जी, इंट्रोडक्शन में आपने सबसे पहले एक वार्म अप लेना होता है, अपनी ऑडियंस को देखना कि आपकी ऑडियंस किस तरह की है, यानी आपका जो यहाँ पे ऑडियंस है वो आपका टीचर है जो आपका पेपर चेक कर रहा है, तो उस पर आपने इम्पैक्ट डालना है। फिर आपने अपनी मेन बॉडी लिखनी होती है जिसमें आपने अपने वाक़यात लिखे हैं, पर्सनल वहाँ पर मौजूद रह कर के मेरे साथ इस तरह हुआ, मेरे साथ इस तरह हुआ, मैं मौजूद हूँ। पहले ऐसे में आप मौजूद नहीं थे, आप सिर्फ आर्ग्यूमेंट दे रहे थे कि ऐसा होता है, जो नहीं लगवा रहे उनके साथ ये हो रहा है, आपने अब खुद नहीं करना, आपने सिर्फ आर्ग्यूमेंट देने होते हैं। लेकिन नैरेटिव ऐसे में आपने खुद रह के बीच में चीज़ें करनी है। कंक्लूजन में आपने ये चीज़ें बतानी है कि क्या कंक्लूजन हुआ। हर पार्ट का एक, हर ऐसे का ये इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन ज़रूर होता है, ठीक है, जिसमें आपने इंट्रोडक्शन देने होते हैं, कंक्लूजन देने होते हैं। अब जो नैरेटिव ऐसे है ये कंपैरेटिवली लेस नंबर का है Argumentative Essay से, ठीक है। तो आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा तीन शीट्स दिए होंगे, उस हिसाब से आपने डिवाइड कर लेना है। उसके पंद्रह नंबर हैं तो इसके दस नंबर हैं, उसके आप तीन पेज लिख रहे हैं तो इसके आप दो लिखेंगे। इस हिसाब से थ्री रेशो टू के हिसाब से आपने ये ऐसे लिखना है। तो ऐसे के हवाले से यही चीज़ें इंपॉर्टेंट थी कि जो ऐसे आएंगे, बाकी आप बहुत सारे ऐसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो किसी को भी ये चीज़ श्योर नहीं है कि कौन सा ऐसे वहाँ पे आएगा, आपको गेस दिए जाएंगे। हाँ, किसी का तुक्का लग जाए तो वो अलग बात होती है। तो बेहतर तरीका यही है कि आप लिख लिख कर ऐसे की प्रैक्टिस करें ताकि आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए। That's all from my side, thank you, अल्लाह हाफिज़।